नमस्कार, मैं अंकित त्यागी GoLive eTechnologies के ऑफिशियल YouTube चैनल में आपका स्वागत करता हूं। काफ़ी बार मार्केट में OPS के प्राइस में एक वेरिएशन देखने के लिए मिलता है। कोई सेलर i5 12 जनरेशन का OPS बीस हज़ार में दे रहा होता है तो दूसरा सेलर 25 में और तीसरा तीस हज़ार में। अब ये जो प्राइस में वेरिएशन है ये क्यों आता है, चलिए इसी पर बात करते हैं। देखिए, जो एक OPS होता है वो फॉलोइंग पार्ट से मिलकर बना होता है। आपका processor, GPU, RAM, storage, networking interfaces, motherboard etcetera. यहाँ पर जो सबसे बड़ा वेरिएशन आता है वो आता है processor की वजह से। अगर आप इंटेल में भी जाते हैं, इंटेल में आपको सेम जनरेशन में तीन से चार वेरिएंट मिल जाएंगे processor के। चलिए इस पर बात करते हैं। देखिए, आप अगर i5 12 जनरेशन का OPS ले रहे हैं या i7 या फिर i3, वहाँ पर आपको U सीरीज़ मिल जाएगी, P सीरीज़, H सीरीज़ और HX सीरीज़। यहाँ U का मतलब है अंडर परफॉर्मेंस, P का मतलब है परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज्ड, H का मतलब है हाई परफॉर्मेंस और HX का मतलब है एक्सट्रीम हाई परफॉर्मेंस। ये जो U सीरीज़ वाला processor है इसकी TDP रेटिंग है 15 वॉट, वहीं हाई सीरीज़ वाले की जो TDP रेटिंग है वह है 45 वॉट. अब ये TDP रेटिंग क्या होती है? देखिए, TDP की फुल फॉर्म है थर्मल डिज़ाइन पावर। ये रेटिंग ये बताती है कि आपका जो processor है वो मैक्सिमम किस लेवल तक हीट हो सकता है। तो देखिए, ये 15 वॉट तक हीट हो सकता है, ये वाला 45 वॉट तक। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जब एक बार CPU हीट हो जाता है तो उसके बाद वो खुद को स्लो डाउन करता है, अपने ऑपरेशंस को हॉल्ट करता है। यानी जो भी आप उस पर काम कर रहे हैं वहाँ आपको एक लैग देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि processor खुद को कूल करने के लिए अपने ऑपरेशंस को स्लो डाउन करता है। इसलिए जब भी आप OPS बाई करें, मेक श्योर करें कि आप P सीरीज़ या फिर H सीरीज़ का OPS बाई करें, क्योंकि अंडर परफॉर्मेंस वाले processor के OPS में आपको एक विजिबल लैग ज़रूर मिलेगा। और प्रैक्टिकल तौर पर अगर बात करूं, मोस्टली टीचर्स नोट 3 या नोट 5 सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं OPS में। अगर आप इन सॉफ्टवेयर को 3 से 4 घंटे या फिर इससे ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो आपको कोई भी इशू नहीं आएगा अगर आपके पास है OPS P सीरीज़ या फिर H सीरीज़ वाला। U सीरीज़ में ये इशू आपको ज़रूर आएगा। हमारे काफ़ी सारे कस्टमर्स ने ये कंप्लेन की है कि उनको ऐसा इशू फेस करना पड़ा, और यहाँ पर इसका सीधा सा सॉल्यूशन ये है कि आपको बाई करना चाहिए हाई परफॉर्मेंस या फिर परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज्ड processor वाला OPS। अच्छा, ये चीज़ चेक कैसे करें कि जो OPS आप बाई कर रहे हैं वो U सीरीज़ वाला है या फिर हाई सीरीज़ वाला? इसके लिए चलते हैं OPS सेक्शन में।
तो हम आ चुके हैं OPS में और यहाँ आपको सिंपली दिस पीसी में जाना है और दिस पीसी में जाने के बाद कहीं भी खाली जगह पर आप टैप करिए, प्रॉपर्टीज़ वाले कॉलम में जाइए। यहाँ आप प्रोसेसर वाले सेक्शन में साफ देख सकते हैं twelfth generation Intel core i five twelve forty five zero H. अगर यहाँ एच की जगह यू है तो समझ जाइए वो अंडर परफॉर्मेंस वाला OPS है। अगर यहाँ पी है तो वो परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज्ड प्रोसेसर वाला OPS है। तो ख़रीदते वक्त ये चीज़ ज़रूर देखिएगा और वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि प्राइस में वेरिएशन क्यों आ रहा है। इसके अलावा प्राइस में वेरिएशन इस वजह से भी आता है कि आपके जो प्रोसेसर है उसमें जो रैम यूज़ की गई है, उसमें जो कनेक्टर यूज़ किया गया है, जो मदरबोर्ड यूज़ किया गया है वो किस कंपनी का है और उस प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है। और अगर आप चाहते हैं एक अच्छा OPS आप बाई करें एक रेप्यूटेड ब्रांड का, तो GoLive eTechnologies को कांटेक्ट करिएगा और हम आपको प्रोवाइड करेंगे Best OPS, वो भी बहुत अफोर्डेबल दाम पर, और साथ में आपको मिलेगी फ्री डिलीवरी भी। और इसी के साथ मैं अंकित त्यागी इस वीडियो को एंड करता हूँ। इसके अलावा अगर आप लोगों का कोई सजेशन है, कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूज़न है तो काइंडली कमेंट सेक्शन में लिखिएगा ज़रूर। धन्यवाद।